Hello friends, welcome my YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम दादा साहेब फाल्के अवार्ड्स देखेंगे, जो कि आपके सभी आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो इसलिए आप वीडियो को बिना स्किप के पूरे एंड तक देखते रहिए। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आज का पहला क्वेश्चन है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार का प्रारंभ कब हुआ था? तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा उन्नीस सौ उनहत्तर में। तो देखिए, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार का प्रारंभ यानी कि इसकी शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी, याद रखना है। देखिए, इसके बारे में आपको बता दूं, जो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार है तो यह भारतीय सिनेमा का सर्वोच्च और प्रतिष्ठित पुरस्कार माना जाता है। यह भारत सरकार की ओर से दिया जाने वाला एक वार्षिक पुरस्कार है, जो किसी व्यक्ति विशेष को भारतीय सिनेमा में उसके आजीवन योगदान के लिए दिया जाता है। तो आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय फिल्म उद्योग का पितामह किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा दादा साहेब फाल्के को। तो देखिए, भारतीय फिल्म उद्योग का पितामह कहा जाता है दादा साहेब फाल्के को। इन्हीं की याद में प्रतिवर्ष दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया जाता है। और मैं आपको बता दूं, देखिए इस पुरस्कार का प्रारंभ दादा साहेब फाल्के के जन्म शताब्दी वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर से हुआ था। देखिए, भारतीय सिनेमा का पितामह दादा साहेब फाल्के को कहा जाता है। इन्होंने भारत की पहली लंबी फिल्म राजा हरिश्चंद्र बनाई थी, जो कि पहली मूक फिल्म थी भारत की, जो सन उन्नीस सौ तेरह में प्रदर्शित हुई थी। तो याद रखना है कि भारतीय सिनेमा का पितामह किसे कहा जाता है? दादा साहेब फाल्के को। देखिए, दादा साहेब फाल्के का पूरा नाम क्या है? तो धुंडीराज गोविंद फाल्के हैं, जिन्हें हम आमतौर पर दादा साहेब फाल्के के नाम से जानते हैं, जिनकी पहली फिल्म थी राजा हरिश्चंद्र, जो कि भारत की पहली मूक फिल्म थी। देखिए, इनका जन्म कब हुआ था दादा साहेब फाल्के का? तो इनका जन्म तीस अप्रैल अट्ठारह सौ सत्तर को हुआ था और इनकी मृत्यु हुई थी सोलह फरवरी उन्नीस सौ चौवालीस को। तो याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पहला दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किसे दिया गया था? तो देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जाता है। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा देविका रानी को। तो देखिए, हिंदी फिल्मों की अभिनेत्री देविका रानी को पहला दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया गया था। कब दिया गया था? उन्नीस सौ उनहत्तर में। तो देखिए, जब ये पुरस्कार दिया गया था उन्नीस सौ उनहत्तर में, तो उस वर्ष राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार के लिए आयोजित सत्रहवें समारोह में पहली बार यह सम्मान अभिनेत्री देविका रानी को प्रदान किया गया था। यानी कि जब राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार के सत्रहवें समारोह था तो उसमें यह पुरस्कार दिया गया था, याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चार है, मरणोपरांत पहली बार दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किसे दिया गया था? तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा पृथ्वीराज कपूर को। पृथ्वीराज कपूर को मरणोपरांत पहली बार दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया गया था, तो याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार में कितनी राशि दी जाती है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा दस लाख रुपए। तो देखिए दादा साहेब फाल्के पुरस्कार में वर्तमान में दस लाख रुपए और एक स्वर्ण कमल दिया जाता है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किस मंत्रालय द्वारा दिया जाता है? तो देखिए ये जो पुरस्कार है ये सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा दिया जाता है। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, इक्यावनवा दादा साहेब फाल्के अवार्ड किसे दिया गया? तो देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जरूर याद रखिएगा। जो इक्यावनवा दादा साहेब फाल्के अवार्ड है यह किसे दिया गया है? तो ये दिया गया रजनीकांत को। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा रजनीकांत को। देखिए रजनीकांत को जो इक्यावनवा दादा साहेब फाल्के अवार्ड है यह तीन मई 2021 को दिया जाएगा, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पचासवां दादा साहेब फाल्के अवार्ड किसे दिया गया था? अब देखिए बात करें इससे पहले यानी कि जो पचासवां दादा साहेब फाल्के अवार्ड था ये किसे दिया गया था? तो ये दिया गया था अमिताभ बच्चन को। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। और अब इक्यावन में किसे दिया गया है? रजनीकांत को दिया गया है, जो कि महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रजनीकांत का असली नाम क्या है? तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा शिवाजी राव गायकवाड़। तो देखिए दक्षिण फिल्मों के सुपरस्टार रजनीकांत जिन्हें कि इक्यावनवा दादा साहेब फाल्के अवार्ड दिया गया, तो इनका असली नाम है शिवाजी राव गायकवाड़। देखिए रजनीकांत का जन्म 12 दिसंबर 1950 को बेंगलुरु में एक मराठी परिवार में हुआ था, याद रखना है। तो दोस्तों ये था इक्यावनवा दादा साहेब फाल्के अवार्ड, जिससे संबंधित मैंने आपको महत्वपूर्ण प्रश्न बताए। इसी के साथ मैं आपको बता दूं जो Dadasaheb Phalke international film festival award है जो कुछ समय पहले दिए गए थे, उसके ऊपर मैंने एक पहले भी वीडियो बना दिया था। मैं आपको उससे संबंधित कुछ और क्वेश्चन इस वीडियो में करवा देता हूं, तो आप वीडियो को पूरे एंड तक देखते रहिए। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए अब बात करें Dadasaheb Phalke international film festival award की, तो देखिए ये जो Dada Saheb Phalke international film festival award है इसका पांचवा संस्करण 2021 में 20 फरवरी की रात मुंबई में आयोजित किया गया था, याद रखना है। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन देखें तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे मिला? तो देखिए Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया? तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा तान्हाजी अनसंग वॉरियर। इस फिल्म को इस अवार्ड में बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया। अब देखिए इस फिल्म के डायरेक्टर का नाम भी महत्वपूर्ण है, तो तान्हाजी अनसंग वॉरियर फिल्म के डायरेक्टर यानी कि निर्देशक कौन है? तो याद रखना है ओम राउत है, तो इनका नाम भी महत्वपूर्ण है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Dadasaheb Phalke international film festival award 2021 में बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किसे मिला? तो देखिए अब बात करें कि इसमें बेस्ट डायरेक्टर यानी कि बेस्ट निर्देशक का अवार्ड किसे दिया गया, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा अनुराग बसु को। अनुराग बसु को Dadasaheb Phalke international film festival award 2021 में बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया। अब देखिए अनुराग बसु को किस फिल्म के लिए दिया गया, तो फिल्म लूडो के लिए दिया गया, याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, Dadasaheb Phalke international film festival award 2021 में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे मिला? तो देखिए अब बात करें कि इसमें बेस्ट एक्ट्रेस यानी कि बेस्ट अभिनेत्री का अवार्ड किसे दिया गया, तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा दीपिका पादुकोण को। दीपिका पादुकोण को Dadasaheb Phalke international film festival award 2021 में बेस्ट एक्ट्रेस यानी कि बेस्ट अभिनेत्री का अवार्ड दिया गया। अब देखिए इन्हें किस फिल्म के लिए दिया गया, तो फिल्म छपाक के लिए दिया गया, याद रखना है। और देखिए यहाँ पर हम बात करेंगे जो फिल्म छपाक है इसके डायरेक्टर कौन है, तो मेघना गुलजार हैं, याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, Dadasaheb Phalke international film festival award 2021 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे दिया गया? तो देखिए बात करें कि इसमें बेस्ट एक्टर यानी कि बेस्ट अभिनेता का अवार्ड किसे मिला, तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा अक्षय कुमार को। अक्षय कुमार को इसमें बेस्ट अभिनेता का अवार्ड यानी कि बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया। अब देखिए इन्हें किस फिल्म के लिए दिया गया, तो फिल्म लक्ष्मी के लिए दिया गया। आपने ये फिल्म देखी होगी, काफ़ी चर्चा में रही थी, तो याद रखना है। देखिए लक्ष्मी फिल्म के डायरेक्टर कौन है, तो राघव लॉरेंस है, तो आपको इनका नाम भी याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, Dadasaheb Phalke international film festival award 2021 में क्रिटिक्स बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे मिला? तो देखिए अब बात करें कि Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 में बेस्ट क्रिटिक्स एक्टर यानी कि आलोचक एक्टर का अवार्ड किसे दिया गया, तो ये दिया गया सुशांत सिंह राजपूत को। तो इसका आंसर ऑप्शन भी हो जाएगा सुशांत सिंह राजपूत को क्रिटिक्स बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया। आप सभी जानते हैं इनका 2020 में निधन हो चुका है, तो इन्हें मरणोपरांत यह अवार्ड दिया गया। इन्हें किस फिल्म के लिए दिया गया है, तो दिल बेचारा के लिए दिया गया, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 में क्रिटिक्स बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे दिया गया? तो देखिए इसमें क्रिटिक्स बेस्ट एक्ट्रेस यानी क्रिटिक्स बेस्ट अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला, तो कियारा आडवाणी को मिला। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा कियारा आडवाणी को। किस फिल्म के लिए दिया गया, तो फिल्म गिल्टी के लिए दिया गया, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 में बेस्ट एक्टर यानी कि सपोर्टिंग रोल में अवार्ड किसे मिला? तो देखिए सपोर्टिंग रोल की बात करें तो इसमें बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे दिया गया, तो ये दिया गया विक्रांत मैसी को। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा विक्रांत मैसी को सपोर्टिंग रोल में बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया फिल्म छपाक के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, बेस्ट एक्ट्रेस सपोर्टिंग रोल का अवार्ड किसे मिला? इसके बाद बात करें सपोर्टिंग रोल में बेस्ट अभिनेत्री यानी कि बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे दिया गया, तो ये दिया गया राधिका मदान को। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, राधिका मदान को सपोर्टिंग रोल में बेस्ट अभिनेत्री का अवार्ड दिया गया। किस फिल्म के लिए दिया गया? तो अंग्रेजी मीडियम के लिए दिया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 में बेस्ट वेब सीरीज का अवार्ड किसे दिया गया? तो देखिए बात करें कि बेस्ट वेब सीरीज का अवार्ड किसे मिला, तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा स्कैम 1992 को। इस वेब सीरीज को बेस्ट वेब सीरीज का अवार्ड दिया गया। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 10 है, बेस्ट एक्टर वेब सीरीज का अवार्ड किसे दिया गया? तो देखिए बात करें वेब सीरीज के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे मिला, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा बॉबी देओल को। बॉबी देओल को वेब सीरीज में बेस्ट अभिनेता का अवार्ड दिया गया। किस वेब सीरीज के लिए दिया गया? तो आश्रम वेब सीरीज के लिए दिया गया, याद रखना है। बेस्ट एक्ट्रेस वेब सीरीज का अवार्ड किसे मिला? तो देखिए बात करें वेब सीरीज में बेस्ट अभिनेत्री यानी कि बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे दिया गया, तो सुष्मिता सेन को दिया गया। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा सुष्मिता सेन को। किस वेब सीरीज के लिए दिया गया? तो आर्या वेब सीरीज के लिए दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 में मोस्ट वर्सेटाइल एक्टर का अवार्ड किसे मिला? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा के के मेनन को। देखिए के के मेनन को Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 में मोस्ट वर्सेटाइल एक्टर का अवार्ड दिया गया, तो याद रखना है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।